सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल sonipat24 को। सबसे पहले लेटेस्ट खबरें देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए।
सोनीपत के पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में आम आदमी पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद पहुंचे और पत्रकारों से बातचीत की। पत्रकार वार्ता में नवीन जयहिंद ने कहा कि 29 तारीख को गोहाना में गृह मंत्री अमित शाह की रैली होने जा रही है, लेकिन हम उसका haryana में समस्याओं के साथ स्वागत करेंगे। उनका कहना है कि उनकी रैली का विरोध किया जाएगा। वहीं haryana सरकार के मंत्री संदीप सिंह पर आरोपों के बाद भी वो 26 जनवरी के अवसर पर ध्वजारोहण करेंगे, इसका भी विरोध किया जाएगा। वहीं इन सभी कार्यों के लिए जय हिंद सेना का संगठन किया गया जो विरोध करेगी। आम आदमी पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद ने कहा कि haryana सरकार द्वारा haryana सरकार के कार्यों को बताने के लिए गोहाना में 29 तारीख को गृह मंत्री अमित शाह की रैली का आयोजन किया गया है, लेकिन haryana सरकार ने क्या-क्या समस्याएं प्रदेश में बनाई हैं, उन समस्याओं को लेकर सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन पर एक जय हिंद सेना का गठन किया गया है। यही जय हिंद सेना अमित शाह की रैली के दिन उनका स्वागत haryana की समस्याओं से करेगी। haryana में किसान धरने पर बैठे हैं, इसी के साथ ही बुढ़ापा पेंशन, बेरोजगारी, बीपीएल कार्डों और सरपंचों की समस्याओं को लेकर भी वो विरोध दर्ज करवाएंगे। इसी के साथ नवीन जयहिंद का कहना है कि haryana सरकार के मंत्री पर आरोपों के बाद भी उनसे ध्वजारोहण करवाया जा रहा है, उनका भी विरोध किया जाएगा।
sonipat के पत्रकार साथियों को जानकारी है ही कि 29 तारीख को अमित शाह जी जो देश के गृह मंत्री हैं, अपने मोटा भाई, वो आ रहे हैं गोहाना में और बता रहे हैं कि सरकार अपने गुणगान की बहुत बढ़िया बढ़िया काम कर रखे हैं haryana में सरकार ने, उसके लिए बुलाया गया है। तो 29 तारीख को जयहिंद सेना, जिसकी कल ही नेताजी सुभाष चंद्र बोस को गिफ्ट दिया है, जो कि बिल्कुल गैर राजनीतिक संगठन है, तो जयहिंद सेना कूच करेगी और गोहाना में अपने मोटा भाई अमित शाह जी का समस्याओं के साथ स्वागत करेगी कि haryana के अंदर कितनी समस्याएं हैं। इसका मुख्य रूप से जो मकसद है वो मकसद ये है कि अभी 26 जनवरी आ गई है। पहली बात तो ये है कि अमित शाह जी को ये देखना चाहिए कि 26 जनवरी को क्या संदीप सिंह, जिसके ऊपर लड़की छेड़ने के आरोप हैं, क्या उसको झंडा फहराना चाहिए, उसका क्या संदेश जाएगा।
मुझे लगता है कि अमित शाह जी को आने से पहले ये कैंसिल करवाना चाहिए कि संदीप सिंह झंडा ना फहराए, क्योंकि हम अमित शाह जी के सामने, मोटा भाई के सामने 29 तारीख को haryana की जो समस्याएं हैं वो लेके आ रहे हैं, समस्याओं से स्वागत करेंगे।
क्या बहिष्कार की तैयारी है क्या जी?
समस्या, समस्याएं
एक मिनट रुक जाओ यार।
जो हैं, किसान बैठे हैं यहाँ पीपली में भी बैठे हैं गवर्नमेंट पे,
हाँ जी।
गन्ने के लिए रेट बढ़ाने के लिए पूरे haryana में किसान बैठे हैं। बेरोजगारों की बारात निकली थी, आप लोगों को पता है कि हजारों बेरोजगार धक्के खा रहे हैं। 2 लाख तो सरकार कह रही है कि वैकेंसी खाली, हम कह रहे हैं 5 लाख वैकेंसी है, तो बेरोजगारों को जवाब तो देना पड़ेगा। सीईटी के बच्चे हैं, क्वालिफाई के लिए कह रहे हैं नहीं दिया जा रहा है, स्टेट वाले बच्चे आजीवन कहा जा रहा है नहीं दिया जा रहा है, खाली वैकेंसियों को नहीं भरा जा रहा है। तो साथियों, आप लोगों को हम ये बता रहे हैं कि इन समस्याओं को लेके फैमिली आईडी के बीपीएल कार्ड काट दिए गए हैं, बुढ़ापा पेंशन है वो काट दी गई है, कार्डों के लिए लोग धक्के खा रहे हैं, प्रॉपर्टी आईडी के लिए धक्के खा रहे हैं। तो ये जितनी भी समस्याएं हैं, चाहे कर्मचारियों की पुरानी पेंशन का या कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की बात है, पूरे haryana के सरपंच बैठे हैं अपनी डिमांड को लेके। गांव की जो पूरी की पूरी प्रणाली है सरपंचों की, अपनी ग्राम की, उनका सत्यानाश कर दिया है। तो इन सब चीजों को लेके हम उस दिन आ रहे हैं गोहाना, और मैं सबसे अपील कर रहा हूं, चाहे वो बेरोजगार हैं, चाहे वो जिनके बीपीएल कार्ड काट दिए गए वो हैं, चाहे वो किसान जो गन्ने के रेट के लिए बैठे हैं, चाहे वो किसान पीपली में बैठे हैं, चाहे वो सरपंच पूरे haryana में बैठे हैं, उस दिन 29 तारीख को अपनी समस्याएं लेके मुझे लगता है कि मोटा भाई के पास आके मोटा भाई का घेराव किया जाए। और हम तो आ रहे हैं और हम सबको ये न्योता दे रहे हैं, चाहे वो खाप पंचायतें हैं, क्योंकि खाप पंचायतों के कहने के बावजूद मुख्यमंत्री ने ये फैसला किया है कि संदीप सिंह झंडा फहराएगा। तो इन चीजों को लेके हमें आए हैं। और ये जो सरकार कोशिश कर रही है ना, जैसे पहले ब्राह्मण सम्मेलन कराया था, ब्राह्मण महाकुंभ, अब रमेश कौशिक को समन्वयक बना रखा है, विधायक बड़ौली को संयोजक क्या कुछ बना रखा है, जो ये सोच रहे हैं। तो अगर इतना ही ब्राह्मण हितैषी है सरकार, तो फिर रमेश कौशिक को केंद्र में कैबिनेट में मिनिस्टर बना दे, नीचे बड़ौली को राज्य में बना दे। ये दर्री बिछाने का और ये रैली करवाने का ये काम छोड़ रखा गया, इससे ब्राह्मण खुश नहीं होने वाले हैं। तो सरकार से हम यही कह रहे हैं, और अमित शाह जी अपने मोटा भाई आ रहे हैं, तो उनके सामने समस्याएं लेके जयहिंद सेना आएगी।
क्या उसका विरोध किया जाएगा अमित शाह का?
और विरोध देता ही आवेंगे और क्या माला प्राण थोड़ी आओगे। ये जो मांग है अगर ये मान ली तो कोई बात नहीं है भाई, हम माला भी परा देंगे, स्वागत भी कर देंगे। लेकिन अमित शाह जी यहाँ आ रहे हैं तो ये बताओ ना, जेएनयू में ब्राह्मण बनिया भारत छोड़ो लगे थे, दिल्ली में लगे थे, वो देश के गृह मंत्री हैं, खुद तो नहीं लगवाओ थे नारे, खुद तो नहीं चिपाओ थे, पता तो होना चाहिए ना, पता तो होना चाहिए ना। नारे दीवारा में नारे लखनिया तो अमित शाह जी को यहाँ लेकर आने चाहिए पकड़ के, कहाँ देखो ये पकड़ रखे।
नवीन जी, अपने खिलाड़ी भी जंतर मंतर पर बैठे थे, उन्होंने गंभीर आरोप लगाए थे एक सांसद पर।
देखो वो उनकी खिलाड़ियों की जो डिमांड थी वो खिलाड़ियों उठ गए हैं और खिलाड़ी जो भी घटना है, हम तो ये कहें निष्पक्ष जांच, हमने तो haryana वाला जो है उसमें भी तो निष्पक्ष जांच की बात करी है और हम यही तो कह रहे हैं उन खिलाड़ियों से, हम ये कह रहे हैं सारा तो है। अब ये जो कोच है, जो महिला खिलाड़ी थी, इसके साथ जो हुआ है गलत है, उसके लिए भी बोल लो भाई, थोड़ा अपने लिए तो बोल लिए, कोई बात नहीं, तुम्हारे लिए सारा haryana सारा देश खड़ा हुआ, तो उस लड़की को अकेले क्यों छोड़ रखा है? वो जो लड़की है शिक्षा डागर, उसको अकेले क्यों छोड़ रखा है? उसके लिए भी आवाज उठानी चाहिए। और हम तो सवाल कर ही रहे हैं, हम तो पूछेंगे। अगर लड़की छोरी छेड़ने जिसके ऊपर आरोप है, क्योंकि, अ, मुख्यमंत्री जी आरोपी को कह रहे हैं कि आरोप है, दोषी तो सिद्ध हुआ नहीं है, तो जेलों में तो 80% आरोपी पड़े, फिर जो जेलों में अपराधी हैं, जो आरोपी हैं, उनसे भी झंडा फहरवाए सरकार।
अच्छा, झंडा नहीं फहराना चाहिए, विरोध है।
मेरे हिसाब से तो नहीं बढ़ाना चाहिए। बाकी ये तो हमारे लिए शर्म की बात होगी पूरे haryana के लिए और पूरे देश में बड़ी बेइज्जती होगी। और जो महिला सुरक्षा की बात है और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है, तो उस नारे का क्या होगा, अमित शाह जी को ये बताना चाहिए अगर 26 तारीख को। और मैं तो उससे खुद रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये जो खेल मंत्री था ना, आ, क्यों बेइज्जती कराओ है भाई, क्यों गलत मैसेज दे बड़का में? तू झंडा फहरान जाओगा, उड़े जित झंडा फहरान जाओगा सब ने कहेगा, देखियो आ गया छोरी छेड़, यो ही है वो, यो ही है वो, बताओ। तो जब तक आरोप से बरी नहीं हो जाए, जांच नहीं हो जाए, मेरे ख्याल तक नहीं फहराना चाहिए।